सेट जे एच सोनावाला हाश्कूल माज्यमिक विभाग मा हुँं एमेम जादव दोरण नव विशाई योग स्वास्थ्य अने सारेरिक सिक्षन मां पाठ एक योग विशे आजे आपड़े अभ्यास करीशुं। विद्यार्थी मित्रो वर्तमान COVID-19 नी परिश्थिती मां सेक्षनिक वर्ष 2020-2021 मां होम लर्णिंग कार्यक्रम द्वारा प्रथम वार विडियो ना माध्याम थी आपने मली रह्याँ छिये। आप सोव मजामा हसो एवी आशा राखोशु। आपने तब्यत्नु ज्यान राखी आ रिते घरेज अभ्यास करशो एवी आपने विद्यार्थी मित्रो हवे आपने पाठ एक योग विशे अभ्यास करीशु। योग सब्द ती आपने बदा सारी रिते परीचीत छिये। आजकाल समाजमा वर्तमान पत्रो तेमज टेलीविजन सोश्यल मीडिया जेवा प्रचार माध्यमों द्वारा आज सब्द घर घर सुदी पहुँची चुक्यों छे। योग प्राचिन भारते विश्वाने आपेली आनुपम भेट छे। ए नित्य नुत्तन विग्नान छे। योग प्राचिन काल माँ जेटलो उप्योगी हतो तेटलो बलके तेना थी पन घणो वदू उप्योगी आजना समय माँ छे। योग केवड व्यक्तिगत विगास ने उत्तेजन आपतो होई तेवू नथी। पन ते सामहिक विगास ने पन उत्तेजन आपे छे। तेथीज तेना आ महत्वनो सार्वत्रिक शिवकार थेलो जोता संयुक्त राष्ट्रो युनाइटेड नेशन सस्ताए एक्विष्मी जुन्ना दिवस ने आंतर राष्टिय योग दिवस जाहेर करियो छे। विश्वना सोथी प्राचिन साहित्य एवा वेद उपनिशत सहित अनेक ग्रंथो मा योगनु निरुपन जोवा मले छे। वास्तव मा वेद मा छो दर्शन परंपरा जोवा मले छे। जेमके सांख्य, योग, न्याई, वैशेशिक, पुर्व मिमासा अने उत्तर मिमासा। आ तमाम माथी उत्तम और सहज विचारोंनों संकलन करीने महर्शी पतंज लिए योग सुत्र नामना ग्रंथनी रचना करी। महर्शी पतंजली तक्सशिला विद्यापीटना प्राचार्य हता अने योग उप्रांत व्याकराण अने आयरुवेदना पन निशनांत हता तेमनो आगरंत सुत्रात मक छे जेमा अत्यांत गहनता होवा छता पन स्पष्ट अने सचोट एवा सुत्रो मार्फते योगनी रजुवात करी छे आवा कूल मलीने 155 सुत्रो ने चार प्रकरणों मा तेमने वहेंचिया आछे योग एक कोई सास्त्रा न थी परंतु जीवनना सत्याने जानी समझी जीवी ने जीवनने बदलवानू वीगनाने छे बिजी रिते कहिए तो योग जीवन जीवानी एक प्रणाली छे एक रित छे जेमा कोई मता ग्रहने स्थान न थी मानवी ना व्यक्तित्वना तमाम पासावनो संपण विकास करवा माटे योग ए अमोद अवसद रूप छे योगना वर्गखंड माँ विनी योग अने नित्य योगा अभ्यास कोई पन विज्जार्थीने सरीर्थी बढ़वान, मन्ती सांत, बुद्धी थी तेजस्वी, चीत ती प्रसं अने जीवन विहवर माँ प्रामानिक बनावे छे आम समाज, राष्ट अने समस्त मानावतानू कल्यान थाई एविक समता योग मा रहेली छे हावे योगनी विविद परिभासा अने अर्थ विशे आपड़े जोईशू योगनी श्वरूप एटलू विशाळ छे के तेने कोई एक व्याख्या मां बांदू मुस्केल छे योग, सब्द, संस्कृत, यूज धातू पर्थी बनेलो छे जेनो अर्थ, जोडान, मिलन, मेलाप के संयोग थाई छे चितनू वेश्वीक चेतना साथे जोडान करवू, ते योग छे स्वामी विवेकानंदे कहयू छे, के दरेक व्यक्ती दिव्यता प्राप्त करवानी संभावना धरावे छे आपणामा छूपाएली आशुशुप्त सक्ती के दिव्यता साथे आपणू मिलन करावी दे एटले के ते दिव्यताने प्रगट करे छे, ते योग छे महर्शी पतांजली योगनी व्याख्या तेमना प्रथम ग्रंथना प्रथम प्रकरणना बिजासुत्रमा करे छे आपणा चितमा जे निर अंकुष रुत्तियों सतत पेदा थाई छे, एटले के आपणा मनमा अनेक जातना विचारों उत्पन थाई छे ए विचारोंने समापती एटले के विचारों ना आवे, एवी परिष्थिती उत्पन करे छे, तेने योग कहे छे आम, रचनाकार, एटले के महर्शी पतंजली पन, तेने सारिडिक करता मानसिक माने छे वास्तों मा योग ए मनो विग्नान छे, चितनी वृत्तियोंना नियंत्रण ग्वारा, नकामा विचारोंने दूर करी स्वयमना विकास मा उप्योगी एवा विचारोंने स्थिर करवा ए योगनो लक्ष अशे अबे, योगना विविद मार्क आपड़ा ग्रंथों मा योग सब्द विविद रिते वपरायो छे योगनो मूल अर्थ परम चेतना साथे एक्याज साधू एवो थाई से परम चेतना साथे एक्याज साधू एटले के परमात्मा साथे एक रूप थे जवो परमात्मा साथे तल्लिन थे जवो एवो थाई छे एक्याज साध्वा माटे विविद मार्कों छे अने ते मार्क प्रमाणे तेमना नाम छे जेम के भक्ती द्वारा एक्याई सादू एटले भक्ती योग आस अंसार ए पर्मात्मानू व्यक्त शोरुक छे एम समझी तेनी सेवा द्वारा एक्याई साद्वानों प्रेयास एटले करमायोग बुद्धी वडे आश रुस्टी ने तेम ना रचनाकारनी समझ प्राप्त करी ग्नाना मार्गे एक्याय साधवानो प्रेयास एटले ग्नान योग अने शरीर, प्राण के मन पर नियांत रण मेलवी एक्याई साध्वानों प्रेयास एटले राजी योग एने ज पातंजल योग के फक्त योग कहे छें आम अहीं आपड़े जेनी वात करी रहया छिये ते आ महर्शी पतंजली रचीत योग के राजी योग छें योग अंगेना भ्रामक ख्यालो अवे आपड़े योग विशे कया कया भ्रामक ख्यालो समाज मां प्रवर्ते छे एना विशे आपड़े जोईशू योग अत्यंत महत वनो और अने उपकारक विशय होवा छता योग विशे समाज मां अने एक गेर समजो आने खोटी मान्यताओ प्रवर्ते छे जेम के योग सामने लोको माटे नहीं परन्तु साधु संतो माटे छे योग अलोकिक विशाई छे योग एटले केवड आसन प्राणायां योग एटले एक प्रकार्निक कसरत योग एटले केवड चिकित छा पद्धती योग धार्मिक सा प्रांप्रदाईक विशाई छे योग वांचन अने प्रवचन नो विशाई छे योग सुन्दर्ता माटे छे योग एक चमतकार छे आवा अनेक खोटी मान्यताओना कारणे एक लांबा गाला सुधी लांबा समय शुधी आपड़े योगना लाब थी वन्चित रह्या हवे समाज मा जागरूती आवी रही छे योग सीविरन वारम वार आये जन थतु होई छे केटलाक स्थानों पर हम्मेशा योग अभ्यास थाई छे तो जाहेर बगी चाओ जेवा स्थलो पर पन लोको आशन प्राणायाम करता जोवा मले छे परंतु हजी पन वदु व्यापक अने उंडान भर्या प्रेवत्न करी योग ए सारिरिक कसरत छे एवा अभिगम ने बदले योग ए मन अने सरीर ने समझवानू विगनान छे एवो सुद विगनानीक अभिगम बनावानी जरूर छे योग ए एवी आनन्द प्रद मनो देहिक व्यवस्ता छे जे शरीर ने निरोगी अने द्रड तथा मनने सांती अने स्तीरता प्रदान करी व्यक्तिने आध्यात्मिक विकास माटे तैयार करे छे योग ना लाबा लाब योग ए शरीर अने मन बन्य माटे नो विगनान होवा थी तेने विश्व भरमा आवकार अने विगनानीक श्वीक्रूती मली छे विश्व अर्योगियो संस्ता डवलू एचो द्वारापन सारिरिक मांचिक स्वास्त्यानी महत्वपूर्ण कडी तरीके योग प्रसिक्षण पर भार मुकुवामा आवे छे नित्य योगा अभ्यास्ती बुद्धिनो सहज विकास थाई छे विध्या अभ्यास्तनी साथे साते सतत अने सातत्य पूर्णा रिते योगा अभ्यास करवा थी सरिर्नी स्वच्ता अने स्वच्तता सहज रिते प्राप्त थाई छे जेम विग्नान्थी प्रयोग समझाई छे, तेम योग ए आंतरीक प्रयोग एटले के अनुभूतिनों विशाई छे विग्नान प्राप्त करवा माटे आपणामा स्रद्धा, नम्रता, अनुशासन, साधना, सेवा, साधगी, संकल्प सक्ती वगेरे गुणों जरूरी छे योगा अभ्यास ब्वारा यम नियम नुपालान करवा थी, सहज रिते आपणामा आगुणों नो विग्नान प्राप्त करवा माटे आपणामा उच्छा औने इच्छा साथे आपणों प्राण बलवान होवो जोई प्राणायाम थी प्राण बलवान थाई छे, माटे रोज प्राणायाम करवा जोई द्नान प्राप्ती माटे चेता तंत्र खुबज महत वनू माध्यम छे चेता तंत्र नी कार्यक्संतानों बद्धोज आधार करोड नी स्तिती स्थापक ता उपर छे आसोनो करवाथी करोड स्तिती स्थापक बने छे जिनान प्राप्ति माटे आपणे ध्यान दैने भणू पड़े छे एटले के आपणा चंचल मनने सांत अने एकाग्र करवू पड़े छे मननी एकाग्रता माठे नित्य ज्याननो अभ्यास करवो जोईये ज्यानती निजानन्दनी अनुबुती थाई छे वर्तमान समयमा वेग्नानी सोध संसोधनो ए समाजनी सुक सगवर्तामा वधारो करयो छे परन्तु भोवतिक वस्तुव पाचल मानसनी समजन विनानी डोटने कारणे सारिरिक औने मांचिक बीमार्यो वधी छे आ बद्धीज विकार युक्त परिस्तिती माथी मुक्ती मिलवानो राजमार एटले योग करो योग औने रहो निरोगी योग अत्यान्त महत्व पुर्ण औने उप्योगी विशय होवा छता तेने जो समज्याविना अपनावामा आवे तो तेनू विपरित प्रणाम आपनने मले छे लाब करता नुक्सान वदू थाई छे योग वांचन के प्रवचनने बदले प्रत्यक्स अनुभव करवानो विशय छे एटले प्रारम बे योग्य मार्ग दर्शक के निश्नांत मार्ग दर्शन थी योग अप्यास करवो जोई विद्यार्थी मित्रो आप आठनू बे वार ध्यान थी वांचन करशो तो स्वाध्याई ना बद्धाज प्रस्णों ना जवाब आपनने मड़ी जसे ए प्रस्णों तर आपड़े नोटबुक मा लखवाना छे मने आसा छे के तमें आ स्वाध्याई करशो अस्तू